हेलो एवरीवन, तो Indian Idol का न्यू कंटेस्टेंट का प्रोमो निकल के सामने आ चुका है। तो चलिए मैं उनके बारे में आप लोग को बताता हूं दोस्तों। इनका नाम है Sneha Shankar, जो कि 18 इयर्स ओल्ड की है और दोस्तों मुंबई की रहने वाली है और बहुत ही लाजवाब सिंगिंग की दोस्तों। और सिंगिंग करने के तुरंत बाद यहाँ पे जो श्रेया मैम है वो कहने लगी दोस्तों Indian Idol season 15 का विनर मैं फीमेल देखना चाहती हूँ और वो मैं आप में देखती हूँ, आप में आप वो सपना जो है पूरा कर सकते हैं। तो इस तरह से बोली दोस्तों। और आप लोगों को मैं बताना चाहता हूँ दोस्तों, ये जो है Sneha Shankar जो क्लासिकल ट्रेंड सिंगर है और जो आलाप ली या फिर जो क्लासिकल ली वो बहुत ही शानदार रहा दोस्तों, बहुत ही अच्छा लगा देखने में और बहुत ही सरगम वगैरह जो भी कर रही थी सब कुछ बहुत ही अच्छा लगा दोस्तों। और उनके इनके जो इंटे, इनका एक इंटरेस्टिंग चीज़ बताऊं, इनका फादर है दोस्तों राम शंकर जी, जो कि एक इंडियन म्यूज़िक डायरेक्टर है और प्रोड्यूसर भी है और एक्टर भी रह चुके हैं दोस्तों। तो इस तरह से दोस्तों, और इनका कुछ भी प्रॉब्लम नहीं हुआ इसलिए Indian Idol में आने का अगर बात किया जाए तो आराम से Indian Idol में आ गई दोस्तों। और ऐसा भी नहीं है कि Indian Idol में तुरंत आ गई, ऐसे ही इनका बेटी है बोल के, राम शंकर जी का बेटी है बोल के Indian Idol में आ गई, नहीं, ऐसा नहीं होता दोस्तों। देखिए उनका एक टैलेंट है, ठीक है, टैलेंट है और अच्छा सिंगिंग कर रही है जिसके बदौलत वो आ पाई है। और अगर ऐसा होता कि नहीं भाई ऐसा है कि वो क्लासिकल ट्रेंड है, और देखिए क्लासिकल ट्रेंड होने से भी जो उतना अच्छा कोई अगर आवाज़ नहीं होगा ना, वॉइस नहीं होगा ना, तो उतना अच्छा नहीं लगेगा, ठीक है। और इनमें उस तरह का क्वालिटी है, वॉइस है, क्लासिकल ट्रेंड है, जिस वजह से वहाँ पे आई है दोस्तों। और अगर आप लोग यहाँ पे बोलेंगे कि राम शंकर जी तो पहले से ही सिंगर है, म्यूज़िक डायरेक्टर है, प्रोड्यूसर है, वो तो उनको सिंगर बना देते, बट यहाँ पे क्यों आई है, ठीक है। तो देखिए हर चीज़ पॉसिबल नहीं हो पाता है। देखिए अभी शंकर जी हैं, राम शंकर जी यहाँ पे म्यूज़िक डायरेक्टर हो सकते हैं, बट ऐसा नहीं हो रहा है कि नहीं भाई कोई ना। देखिए अभी यहाँ पे क्या होता है ना कि जो जिसको ऑडियंस पसंद करता है, जिसको पब्लिक पसंद करता है, वही वही यहाँ पे जो है सिंगर बन पाता है। तो इस तरह से ऐसा हो सकता है कि उनका इस तरह से फील्ड ना बना हो या फिर ऐसा फील्ड नहीं बन रहा है, क्योंकि फादर होंगे तो ऐसा बन जाएंगे ऐसा नहीं होता है, ठीक है। उनका भी इस तरह से नाम होना चाहिए, रुतबा होना चाहिए। जैसे कि ये Indian Idol पे आई है तो यहाँ पे ये Indian Idol में आके अपना नाम बनाएगी, अपना आवाज़ से सबका दिल दिल जीतेगी। अगर दोस्तों यहाँ पे ये आके अपना आवाज़ से लोगों का दिल नहीं जीत पाती है तो फिर फिर यहाँ पे वो Indian Idol से बाहर चली जाएगी, फिर वो भी, वो भी नाम नहीं बना पाएगी। तो ये आप लोग को सोचना है दोस्तों कि वो आप में ऐसा बात होना चाहिए कि आप खुद के दम पे खुद ही पब्लिक का दिल दिल जीत पाए, ऑडियंस का दिल जीत पाए। आपके पापा जो भी हो, चाहे वो म्यूज़िक डायरेक्टर हो या फिर म्यूज़िक फील्ड में जितने भी बड़े दिग्गज क्यों ना हो, लेकिन आप अगर आप अगर आपका अगर वैसा उस तरह का टैलेंट नहीं रहेगा, उस तरह का कुछ भी नहीं रहेगा, तो आप नहीं बन पाएंगे, ठीक है। आप जितना भी जितने भी बड़े लेवल का हो, जो भी हो, बट उस तरह से है दोस्तों। इसलिए आपको अपने ऊपर ध्यान देना है, अपने ऊपर काम करना है और अपने आप को चमकाना है, तभी जाके आप आगे बढ़ सकते हैं दोस्तों, ऑडियंस का दिल जीत सकते हैं। तो इससे यही होता है। और आप लोग बहुत कोई सोचेंगे कि नहीं भाई इनके फादर तो इतने बड़े सिंगर है, इतने बड़े म्यूज़िक डायरेक्टर है, फिर भी इनको बेटी को जो है Indian Idol में लाए लाए हैं, तो ये अच्छा नहीं है कहीं कहीं ना कहीं, क्योंकि यहाँ पे अगर कोई गरीब पार परिवार के जो है लड़का को या फिर लड़की को लिया जाता तो बहुत ही अच्छा होता। ये चीज़ आप लोग सोच रहे हैं दोस्तों, बट ये चीज़ एक्चुअल में अगर देखेंगे कि वो यहाँ पे आई है तो अगर उनके पास टैलेंट है, अगर उनके पास उस तरह का है कुछ, तो वो दिल जीत लेंगे सबका, ऑडियंस का दिल जीत लेंगे। अगर उस तरह का कुछ नहीं हो पाता दोस्तों, नहीं होगा तो वो नहीं रह पाएगी। तो वो सोचना है दोस्तों आप लोग को, ये नहीं सोचना है कि ये किसका है किसका नहीं, वो मत देखिए आप कौन है कौन नहीं है, वो देखिए कि कितना टैलेंट है, कितना टैलेंट कितना बना पाती है अपना फैन बेस दोस्तों, ये चीज़ देखिए आप लोग। और आप लोग से मैं यही कहना चाहता हूँ दोस्तों कि कुछ भी आप लोग वेट मत कीजिए किसी भी चीज़ का कि नहीं Indian Idol में जाने से मैं सिंगर बन जाऊंगा या फिर सारेगामापा में जाने से मैं सिंगर बन जाऊंगा, नहीं, ऐसा कुछ नहीं होता है दोस्तों। सारेगामापा में जाने के बाद भी अभी बहुत किसी को देखेंगे जो विनर बन रहा है, जो first runner up, second runner up, वो क्या वो क्या बन गए सिंगर, क्या बन गए दोस्तों? फाइनल फिनाले में जाके भी क्या बन गए सिंगर, कितने लोग बने हैं आप लोग मुझे कमेंट कीजिए, बताइए। तो ऐसा नहीं होता है दोस्तों, अगर आपको बनना रहेगा तो आप घर बैठे बैठे बन सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, वो भी सोशल मीडिया के माध्यम से भी बन सकते हैं। तो अपने आप में टैलेंट होना चाहिए, अपने आप में दम होना चाहिए दोस्तों, और अपने आप अपने आप को इतना चमकाइए, इतना घिसिए कि ताकि और भी अपना जो है टैलेंट और भी चमके। तो इस तरह से आप देखिए दोस्तों, एक मूवी में जो है आमिर खान जी बताए थे कि ये जो सोडा में एक बुलबुला निकलता है ना, तो उस तरह से जो है होता है दोस्तों, जो जो छिपा हुआ रहता है ना तो उस तरह से होता है, जो बुलबुला निकलता है तो वही अंदर से आप लोग ऊपर की ओर निकलेंगे। तो वही छोटा सा चीज़ आप लोग को बताना था दोस्तों। I hope ये वीडियो आप लोग को पसंद आएगी। पसंद है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर से दबा दीजिएगा ताकि इस लेटेस्ट अपडेट आप लोग को जल्द ही जल्द मिलती रहे दोस्तों।